ओन्लाइन साइट्स जैसे एमेजोन और फ्लिपकार्ट पर आपने बहुत सारी चीजे बिकते देखे होंगी और आपने कभी न कभी इन साइट्स का प्रयोग भी किया होगा लेकिन आज हम आपको ऐसी चीज के बारे में बताने जा रहे हैं जिसे देखकर आप ये कहने पर मजबूर हो जाएंगे कि भाई हद हो गई अब तो ये क्या भिकने लगा आपको जानकर हैरानी होगी कि हमारी देशी गाय के गोवर से बने उबले वह इंटरनेशनल हो गए हैं जी हाँ अमेरिका के दुकानों में गोवर से बने उपलो की सेल लगी हुई है शोशल मीडिया पर पैकेट में उपलो की तस्वीर भी वाइरल हो रही है जिस पर काउ डंग केक लिखा हुआ है लोग गाय के गोबर के उपलो को खाने का समा ना समझ ले इसलिए उस पर लिखा गया है not eatable यानी कि ये खाने वाला पधार्त नहीं है बता दे कि अमेरिका के स्टोर पर गाय के जो उपले मिल रही है उसमें एक पैकेट में 10 उपले हैं और उस पर साफ साफ लिखा गया है कि ये सिर्फ धार्मिक काम के लिए है और ये खाने योग्या नहीं है इतना ही नहीं एक पैकेट उपला खरीदने के लिए एक पैकेट का मूल्य 2.99 डॉलर यानि तक्रीबन 214 रुपे रखा गया है एक पैकेट खरीदने पर आपको उसके अंदर 10 उपले मिलेंगे ट्विट के मुताबिक ये गोबर के उपले अमेरिका के न्यू जर्सी में बेचे जा रहे हैं हैरानी की बात तो ये है कि Amazon और Flipkart पर उपलग उपलों से ये कमदाम में मिल रहे हैं पैकेट पर Product of India भी लिखा हुआ है वर्दलब है कि आज भी भारत के कई गाउं में गाय के गोबर की यही उपले लोगों के लिए इंधन का काम करते हैं और महिलाई भी इन्हें जला कर खाना पकाती है गाय के उपलों का पूजापाट और हवन में भी देश में इस्तमाल किया जाता है जाहिर है कि विदेश में बड़ी संख्या में भारती रहते हैं और वो भारती संस्कृती के हिसाब से ही वहां भी पूजापाट वो तयोहार मनाते हैं ऐसे में अगर उन्हें विदेश में ही भारत की बनी हुई चीज़े मिल जाती है तो वो इन्हें हातो आत खरीत भी लेते हैं पता दे कि महानगरों में पूजापाट के समान को खोजना बहुत ही कठिन कारे होता है तो आप भी ओनलाइन शॉपिंग करके इसे असानिक से मंगा सकते हैं देपक कुमार पंजाब के स्री स्टूडियो दिल्ली यदि आप यह वीडियो फैसेबुक पर देख रहे हैं तो कीर्पवा पेज को लाइक कीजिए यदि आप यह वीडियो यूट्यूप पर देख रहे हैं तो कीर्पवा चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आकन को दबाना ना भूले ता कि कोई भी नॉटिफेकेशन झाल झाल